क्या आपने कभी सोचा है बसों में seatbelt नहीं होती लेकिन कारों में होती है और उसे लगाना भी जुरूरी है पर बसों में seatbelt क्यों नहीं होती इसमें passenger चोटे-चोटे compartment में इस तरह से बैटे होते हैं जैसे अंडे-अंडे की ट्रे में रखे होते हैं इसलिए accident के case में passenger की जो movement होती है वो दो स्टो के बीच में बने चोटे से compartment में होती है और passenger से रहते हैं और सबसे important region है बस का structure जोंकि बसे कारों से बहुत ही जारा strongest होती बस में पसेंजर काफी ज़्यादा हाइट में बैठते हैं तो एक्सिडेंट के केस में लगबग सारा इंपक्ट उसका नीचे वाला इंस्ट्रक्चर ले जाता है और पसेंजर पर काफी कम लोड ट्रांसफर होता है जिससे पसेंजर बिना सीट बैल्ट के भी सेफ रहते हैं